नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों आज आपने भारतीय बाजार में गिरावट देखी, लेकिन डाउ फ्यूचर्स कुछ और दिखा रहे थे। डाउ फ्यूचर्स दिखा रहे थे अराउंड 70-60 पॉइंट्स की गिरावट और मॉर्निंग में तो हरे निशान में भी थे, लेकिन फाइनल आप सभी के सामने America के बाजार अराउंड 300 पॉइंट्स गिरकर खुले हैं और अभी जो ट्रेड हो रहा है वो अराउंड 376, इनफैक्ट 400 पॉइंट्स नीचे दिख रहे हैं आपको America के बाजार इस समय। डाउ जोन्स की बात करूं तो 32,882 के लेवल्स पे इस समय ट्रेड करता हुआ दिख रहा है आपको। और स्टॉक स्पेसिफिक बात करूं तो आज कोई ज्यादा करेक्शन नहीं दिख रही है। मैं ग्लोबल मार्केट्स का पहले आपको अपडेट देता हूं, उसके बाद हम अपने निफ्टी के लेवल्स के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे ग्लोबल मार्केट्स में देखूं तो एशिया स्पेसिफिक तो चौ-, चौतरफा हरियाली देखने को मिल रही है आज। निकई में लगभग 104 पॉइंट्स की तेजी, संघाई लगभग 1% ऊपर, हैंगसेंग कंटिन्यू भागे जा रहा है, कल भी भागा था आज भी भागा है, लगभग सवा परसेंट की तेजी देखने को मिली है आपको। एंड कॉस्पी की बात करें तो लगभग लगभग 0.4% की तेजी आपको कॉस्पी में देखने को मिल रही है। अगर हम यूरोप स्पेसिफिक बात करें तो फिटसी लगभग 0.6% की रैली देता हुआ दिख रहा है, डेक्स में लगभग 0.4% की गिरावट है, कैक लगभग 0.23% गिरकर ट्रेड करता हुआ दिख रहा है आपको। एंड अब आते हैं हम अपने यूएस मार्केट पे। यूएस मार्केट की बात करें तो डाउ जोन्स लगभग 1.2% डाउन, नैस्डैक इंडेक्स में लगभग 150 पॉइंट्स की बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है, रसल 2000 0.76% डाउन दिख रहा है आपको। और अगर मैं यहाँ पे आपके सामने विक्स बात करूं तो 4% ऊपर ट्रेड करता हुआ आपको विक्स दिख रहा है इस समय। तो ओवरऑल बड़ी गिरावट दिख रही है आपको यूएस मार्केट्स में। अब ऐसे में हमें अपने भारतीय बाजार के लिए कल की कैसी तैयारी करनी चाहिए, इसी के बारे में मैं आप सभी के साथ बात करता हूं। सबसे पहले आपको बता दूं कि निफ्टी की बात करें तो यहां पे आज आपने एक इंपॉर्टेंट लेवल ब्रेक होता हुआ दिखा 18,000 का। आपको याद होगा जब हम रिसेंटली गिरावट दिखाई थी हमने बड़ी वाली, तो हम 17,800 का सपोर्ट लेकर बाउंस बैक देते हैं, जहां पे हम ऊपर में अराउंड 18,300, अ, तक के लेवल्स ऊपर में विजिट करके आते हैं। इनफैक्ट 18,300 भी नहीं, 18,200, और फिर से नीचे आने लगते हैं और जो पहले लो लगाया था उसी लो के आसपास कहीं ना कहीं आते हुए दिख रहे हैं आपको भारतीय बाजार। ये सब हो क्यों रहा है, क्यों गिर रहे हैं बाजार, ये पूरा पूरा श्रेय जाता है America के बाजार को। कल इनके फेड मिनट्स थे जहां पे जो आउटकम आया वो पूरी तरीके से नेगेटिव था। हालांकि कल कोई नेगेटिव इंपैक्ट नहीं पड़ा, लेकिन कभी-कभार America का बाजार थोड़ा सा ना हिला हुआ लगता है मुझे। रिएक्शन दे रहा है एक दिन बाद, आज दे रहा है। उन्होंने क्लियर कहा कि कोई स्लो डाउन नहीं होने वाला रेट हाइक्स में, कॉशियस साइड है उनका अभी भी। रेट जो, जो रेट हाइक्स कर रहे हैं उससे इन्फ्लेशन पे कितना फर्क है कितना फर्क नहीं है उन्हें नहीं पता। वो साफ-साफ कह रहे हैं कि अभी हमारा कोई भी विचार नहीं है स्लो डाउन करने को रेट हाइक्स को, और अभी हमें रिसेशन का डर है।
और ये चीज बाजार को बिल्कुल पसंद नहीं आई, जिसकी वजह से आपको मार्केट्स गिरते हुए दिख रहे हैं। अब आपको क्या करना है, क्या सब माल बेच दें, क्या रिसेशन आएगा? देखिए मुझे नहीं लगता रिसेशन आएगा और मुझे नहीं लगता कि आपको सब बेचना चाहिए। जो आपके इन्वेस्टमेंट वाले स्टॉक है उन्हें आप साइड में रखिए और 17,800 अगर हम लोग ब्रेक करते हैं तो 17,500 तक हमारे पास नीचे में गिरावट हो सकती है। तो वहां पे आप अपनी पोर्टफोलियो को मैनेज करेंगे। मैनेज मींस आप चेक करेंगे मेरे पास कौन सा अच्छा स्टॉक है, कौन सा खराब स्टॉक है, कौन सा निकालना है, कौन सा नहीं निकालना। और ये प्लीज इस बेसिस पे बिल्कुल मत करना, मुझे जहां पे ज्यादा लॉस, सॉरी, जहां पे ज्यादा लॉस हो रहा है वो मैं रखे रहूंगा और जहां पे कम लॉस हो रहा है वो बेच दूंगा। ये मैक्सिमम बिगिनर्स करते हैं और ये डिसीजन बिल्कुल गलत है। ज्यादा लॉस या कम लॉस मत देखिए, बस ये देखिए कौन सा अच्छा है। जो ज्यादा लॉस दे रहा है अगर खराब है तो उसे बेच दीजिए। वैसे भी एक चीज का फायदा हो जाएगा आपका, अगर आपने ज्यादा पैसा बनाया होगा शेयर बाजार में तो थोड़ा लॉस बुक करेंगे, एडजस्ट होकर आपको टैक्स नहीं भरना पड़ेगा। ये सब जानकारी मैं आपको डिटेल में दूंगा, लेकिन अपने दूसरे चैनल पे जहां मैं इंफॉर्मेशन वाली वीडियोस बनाता हूं आपके लिए। अभी हम ट्रेडिंग को लेकर सिखा रहे हैं आपको। अगर आप ऑप्शन चेन के बारे में जानना चाहते हैं तो आज वाली हमारी वीडियो डेफिनेटली देख लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये आपको बताता है कि मार्केट की रेंज क्या रह सकती है। अगर आप इंटरेस्टेड हो जाके देखिए, आप डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपको मजा आ जाने वाला है। अच्छा, अब स्टॉक स्पेसिफिक बात करें तो मेटल स्टॉक्स थोड़े पॉजिटिव दिखते हैं। आईटी कॉशियस साइड पे मैं बोलूंगा, रिजल्ट सीजन स्टार्ट होने वाला है, पहले रिजल्ट सीजन स्टार्ट होते हैं, होने देते हैं, उसके बाद ही कोई ट्रेड मारेंगे कि हमें खरीदना है या नहीं बेचना या बेचना है। Portfolio related Bajaj finance, Bajaj Finserv, ये सब पे आज बहुत सारे कमेंट्स आए हैं, तो मैं आपसे ही बोलूंगा आज की जो गिरावट है वो प्योर एक क्वार्टरली अपडेट की वजह से गिरावट है, बाकी लॉन्ग टर्म में फंडामेंटल्स कोई खराब नहीं है स्टॉक के और स्टॉक बहुत अच्छा है। अब यहाँ पे अगर आप मेरे से पूछें कि निफ्टी कल के सेशन में कैसी रह सकती है, तो अभी यूएस मार्केट में भी स्टार्टिंग है, बिल्कुल स्टार्ट हुआ है अभी मार्केट, अभी 8 बज रहे हैं और जस्ट अभी भी ये पहली टिक होती है ना शुरुआती 15 मिनट में जो फ्लक्चुएशन होती है वो हो रहा है अभी, तो चलने देते हैं मार्केट को। थोड़ा अपडेट आपको एक लेट नाइट दूंगा मैं आपको, जो भी दिखता है कि भाई कैसे दिखते हैं बाजार, उस हिसाब से कल के सेटअप की तैयारी करेंगे। अभी मुझे सिर्फ इतना दिखता है कि America के बाजार गिर रहे हैं और हम आज ऑलरेडी गिर चुके हैं, तो कल के लिए उतनी चिंता तो नहीं दिखती अभी मुझे, क्योंकि हम तो पहले ही डिस्काउंट कर चुके हैं गिरावट। हमें पता था भाई America के बाजार आज गिर सकते हैं। जो कल America में हुआ है वो खराब हुआ है फेड मीटिंग में, इसलिए हम तो पिट गए आज। क्यों? ऊपर से ऑप्शन चेन डाटा भी शेयर, आ, दिखा रहा था, शो कर रहा था कि नेगेटिविटी फैली हुई है मार्केट में। तो ये सारी चीजें देखते हुए ऑलरेडी डिस्काउंटेड है हमारे बाजार। तो अब यहाँ पे जो ये गिरावट हो रही है ये कितनी गिरती है, अगर ज्यादा बड़ी हो जाती है तो कहीं ना कहीं एक नेगेटिव रिएक्शन आएगा, अदरवाइज कल आपको एक बाउंस बैक भी देखने को मिल सकता है। तो ये होगी मेरी वीडियो, होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.